तो गाइज आज की वीडियो हम बात करेंगे पोको की नियू अपकमिंग स्माटफोन के बारे में जो कि आपको बहुत चल इंडिया में देखने को मिल जाएगा और यह जो स्माटफोन होगा यह 5G स्माटफोन होगा दोस्तों पिछले साल आपको पोको M2 Pro स्माटफोन देखन बीडियो देखने वाला है जोस्तों अगर आप भी एक निगा पर रचार थे या फिर आ फिर आप 610 पर प्रचेस करना चाहते हैं आपका बजट कम है तो यह वीडियो आपके लिए हो सकती है तो बन रिया है याज की दिस्प्रियो में चली ज़िदियो को स्टार्ट करते है वही दोस्तों अगर हम इसके डिस्प्ले की बात करें तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इसका बैक डिजाइन है जो कि आपको पोको M3 में भी देखने को मिला है तो कि कभी जादा यूनिक एन अट्रेक्टिव लग रहा है तो यहां पर आपको 6. 15.5 इंच 23.5 इंच का फुल-AG जिसको ऊस्पवेक्ट रेशियो वही दोस्तों इसमें आपку 90 स्का का रिफ्रेशर्सेट देखने को मिल रहा है ज्ए उसकी इसका क्वाल्टी को कफी जादा बढा देगा वहीं अगर हम इसके परफोरस्डेक्ख मिल आं और आपकी जो फॉन की परफॉर्मन्स होगी वो भी काफी जादा हक तक ठीक हो जाएगी जोस्तों यह जो चिप्चाट होगा यह 5G इनेबल चिप्चाट होगा वहीं दोस्तों अगर हम इसके स्टोरेज वेरियन की बात करें तो यहां पर आपको 6GB RAM और 4GB RAM का option देखने को मिल जाएगा वहीं 128GB तक का storage option भी आपको देखने को मिल जाएगा वहीं अगर हम इसके camera section की बात करें तो यहां पर आपको triple rear camera setup देखने को मिल जाएगा जिसमां आपको 48 Megapixel के primary camera देखने को मिल जाएगा दो 2 Megapixel के 2 depth sensor आपको देखने को मिल जाएगे ज यहां पर आपको ठीक टा camera देखने को मिल रहा है वहीं अगर हम इसके battery backup की बात करें तो यहां पर आपको पांच चाहरा मेंच की battery मिलेगी जो कि आगी 18W की fast charging देखने को मिल सकती है लेकिन जो अभी तक confirm है वह 18W की fast charging ही confirm है दोस्ता अगर हम इसकी color variant की बात करें तो से बंदे के बीच दोस्तों यह जो smartphone है यह आपको next week तक इंडिया में देखने को मिल जाएगा इसका जो ग्लॉबली लॉंच है वो 19 महीं है तो दोस्तों आप इस smartphone के बारे में क्या सुचता मुझे कमेंट करके बताएगा वीडियो कैसी लगी ये भी आप कमेंट करके तक तो मिलते नाइक्स वीडियो में धन्यवाब